हिमाचल में चुनावी दंगल शुरू हो चुका है और हर प्रत्याशी अब जनता के बीच जा रहा है और वोट की अपील कर रहा है। इस बीच हमारे साथ मौजूद है आम आदमी पार्टी के नालागढ़ विधानसभा से प्रत्याशी धर्मपाल चौहान, उनसे जानते हैं। चौहान साहब, पहली बार आम आदमी पार्टी हिमाचल में चुनाव लड़ रही है, हालांकि दो राज्यों में आपकी सरकार है। क्या लग रहा है कि हिमाचल की जनता इस बार आम आदमी पार्टी को मौका देने वाली है?
सबसे पहले मैं को नमस्कार करता हूं।
हिमाचल की जनता आम आदमी पार्टी को इस बार मौका देगी?
बिल्कुल निश्चित तौर पे आम आदमी को, आम आदमी की सरकार को लोगों ने पहले से ही मन बना लिया था। जब हमारी मंडी रैली हुई थी तब से आगाज कर दिया था हिमाचल प्रदेश के लोगों ने कि हिमाचल प्रदेश आज तीसरा विकल्प चाह रहा है और तीसरा विकल्प की बहुत ज़्यादा हिमाचल प्रदेश में ज़रूरत है।
किन बेसिक मुद्दों को आप जनता के बीच लेकर जा रहे हैं?
हम जनता के बीच में शिक्षा, स्वास्थ्य जो हमारा मेन मुद्दे हैं, और बिजली, पानी, रोजगार, और जो लोग कोई हमारा फौजी भाई या कोई पुलिस में हो या होमगार्ड हो जो शहीद होता है उसके परिवार को एक करोड़ रुपया सरकार देगी, जो हमारे बेसिक मुद्दे हैं। और जो सबसे बेसिक मेन मुद्दा है हमारा वो है युवाओं को रोजगार। छः लाख युवाओं को रोजगार की हम आम आदमी पार्टी ने गारंटी दी है और आम आदमी पार्टी जो कहती है वो करती है। आम आदमी पार्टी पे लोगों का बहुत बड़ा विश्वास है।
लेकिन हालांकि इससे पहले आप कांग्रेस में रहे और कांग्रेस से आपने इस्तीफा दिया, आम आदमी पार्टी को आपने ज्वाइन किया।
जी।
आपने क्या देखा कि आम आदमी पार्टी आपने ज्वाइन की और कांग्रेस में ऐसा क्या लगा आपने कांग्रेस को छोड़ा?
कांग्रेस पार्टी का छोड़ने का मेरा मेन एक ही बात थी कि जब यूपी के इलेक्शन हुए, यूपी में 403 सीटें थी, जिसमें से 403 में से कांग्रेस पार्टी को मात्र दो सीटें मिली। जब एक डूबता जहाज मैंने देखा तब जाके केजरीवाल जी की नीतियों से प्रभावित होकर मैंने कांग्रेस को छोड़ने का मन बनाया और आम आदमी पार्टी, क्योंकि आम आदमी पार्टी एक सेवा वाली पार्टी है जो हमेशा सेवा करती है लोगों की और भ्रष्टाचार रहित पार्टी है, इसलिए मैंने आम आदमी पार्टी को ज्वाइन किया।
नालागढ़ में किस तरह की अब आप समस्याएं देख रहे हैं? यदि जनता आपको मौका देती है तो पहला वो काम क्या होगा जो आप नालागढ़ की जनता के लिए करेंगे?
नालागढ़, मैं जहां पूरे हिमाचल प्रदेश की बात करूंगा, पूरे हिमाचल प्रदेश में आज पूरे जितने स्कूल हैं, 2000 स्कूल ऐसे हैं जिनमें सिर्फ एक मास्टर है, 55 स्कूल ऐसे हैं जिनमें सिर्फ एक कमरा है और 6000 6000 स्कूल हिमाचल प्रदेश में ऐसे हैं जिनमें दो टीचर है। शिक्षा की बिगड़ती हुई हालत जो हिमाचल प्रदेश की है वो तराही तराही है। मेरे नालागढ़ क्षेत्र में गोल जमाना में दो टीचर हैं। मेरे कई मैं इतने स्कूल देखे हैं जहां हमारे यहाँ नालागढ़ में कहीं कई जगह स्कूल की इमारत ही नहीं है, हमारी बच्चियों को जाने के लिए टॉयलेट नहीं है और इतनी बुरी हालत आज पचहत्तर साल बीत जाने के बाद आज गवर्नमेंट इसकी तरफ कोई बजट नहीं है स्कूलों के लिए। आम आदमी पार्टी सबसे पहले स्कूल सुधारेगी और हिमाचल प्रदेश में और मेरी नालागढ़ विधानसभा में मात्र एक हॉस्पिटल है, नालागढ़ हॉस्पिटल, और रामशहर भी अभी फंक्शन नहीं हुआ। हम सबसे पहले मोहल्ला क्लिनिक ज़्यादा से ज़्यादा खोलेंगे जिससे लोगों को टेस्ट फ्री मुहैया हो सके। यहाँ पाँच पाँच हज़ार के, चार चार हज़ार के इंडस्ट्री एरिया होने के बावजूद यहाँ टेस्ट लिखे जाते हैं और नालागढ़ हॉस्पिटल मात्र रेफर हॉस्पिटल बन के रह गया है, जिसको कोई बीमारी भी नहीं होती है उसको भी चंडीगढ़ रेफर कर देते हैं। कई लोग बीमारी के डर से कि मुझे चंडीगढ़ रेफर कर दिया, इसी वजह से जाते जाते रास्ते में दम तोड़ देते हैं कि लोगों को ये लगता है कि मुझे चंडीगढ़ रेफर कर दिया, इस इसका मतलब है कि मुझे बहुत बड़ी बीमारी होगी कोई, जबकि बीमारी कोई होती है नहीं इतनी बड़ी।
चौहान साहब, मौजूदा विधायक पूरे पाँच साल उन्होंने कांग्रेस विपक्ष में रहे, लेकिन एक महीने पहले ही उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की। किस तरीके का उनका कार्यकाल रहा और भाजपा के पाँच साल का कार्यकाल आप कैसा देखते हैं?
नालागढ़ की जनता भली भांति जानती है कि किसने क्या कार्य किया क्या नहीं किया, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। हर हर लोग हमारे बहुत सूझवान हैं और अगर सूझवान लोग हैं तभी मैंने 400 से प्लस आज तक जनसंवाद कर दिए। आम आदमी पार्टी धरातल पे काम करने में विश्वास रखती है, पैसे इकट्ठे करके रैलियों में लोग लाना नहीं समझती, क्योंकि रैलियों वाले लोग वही उस रैली में थे, वही दूसरी रैली में थे। हमने देखा है आम आदमी पार्टी अभी त्योहारों का सीजन है, हम भी पच्चीस तारीख को आपका नामांकन करेंगे, पर नामांकन में हमारी पार्टी की सख्त इंस्ट्रक्शन है कि हम भीड़ जुटाने में विश्वास नहीं रखते, हम लोगों के दिलों में जाते हैं, लोगों के दिलों तक बात पहुंचाते हैं। हर लोगों को पता है कि आम आदमी पार्टी ने जो गारंटियां दी हैं, दस गारंटियां, आम आदमी पार्टी वादा नहीं करती। जैसे कि भाजपा ने वादा किया था दो करोड़ नौकरियां देंगे, कहाँ है दो करोड़ नौकरियां? और आम आदमी पार्टी इसके प्रति बिल्कुल सजग है। और हमारी जो कांग्रेस पार्टी थी, पिछली बार सिरमौर से रैली निकाली थी कांगड़ा तक आम आदमी पार्टी नहीं, इन्होंने कांग्रेस पार्टी ने, और पाँच लाख युवाओं को नौकरी देने का वादा किया था। मुझे बताए कांग्रेस कि कहाँ है वो पाँच लाख युवा जो नौकरी दी है जिसको उन्होंने। और पाँच साल में भाजपा ने बहत्तर पुलिस की इंटरव्यू निकाली एक, उसमें 400 लोगों 400 लोगों का चयन करना था, 400 लोगों के लिए 4 लाख युवाओं को भगा भगा के मार दिया और बाद में भर्ती कैंसिल कर दी। अगर 400 युवाओं को नौकरी देनी है और नौकरी निकालनी है, ज़्यादा से ज़्यादा 1200 लोगों को बुला लो, उनमें से सेलेक्ट हो सकते थे। 4 लाख लोगों को क्यों दौड़ाया बेचारों को?
आप में और भी जो उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं, अब के एल ठाकुर की बात करें तो वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ रहे हैं, हालांकि वो भाजपा के कैंडिडेट थे 2017 विधानसभा चुनाव में।
हर
आ, एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं। वो उनका कहना है कि भाजपा ने उनके साथ विश्वासघात किया है, धोखा किया है। आप किस तरह से देखते हैं कि वो टिकटों का जो वितरण है उस प्रणाली को आम आदमी पार्टी किस तरह से देखती है?
ये उनका आंतरिक मामला है। आरोप प्रत्यारोप करना उनका पहले से नीति है, उनके उसमें हमेशा उनकी करनी और करनी में हमेशा करनी और कथनी में हमेशा फ़र्क है। उनका आंतरिक मामला है, मैं नहीं बोलूँगा। आप मेरे नालागढ़ के लोग सभी जानते हैं कि आज बीजेपी कितने भागों में बढ़ चुकी है और मैं इसमें कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता। कांग्रेस पार्टी का सभी को पता है, लोगों ने पचहत्तर साल सभी को देख लिया। अगर एक पार्टी भी अच्छी होती तो बार बार रिपीट करती। जो पार्टी एक बार लोग क्या कांग्रेस से तंग होते हैं बीजेपी को चुनते थे, बीजेपी से तंग होते हैं कांग्रेस को चुनते थे। लोगों के पास आज एक ही विकल्प है, वो है झाड़ू।
कौन बड़े नेता हिमाचल में चुनाव प्रचार करने आ रहे हैं?
हिमाचल प्रदेश में जो भी हमारे नेशनल कन्वीनर डिसाइड करेंगे, अभी अभी टिकटें हुई हैं, हमारा नामांकन का वो चल रहा है और जैसे ही ये नामांकन परिस्थिति नामांकन की पूरी हो जाएगी प्रक्रिया, उसके साथ ही बहुत अच्छे अच्छे नेता हमारे आएंगे। हमारे पंजाब के मुख्यमंत्री भी नालागढ़ का दौरा करेंगे और उस दिन हमारे मुख्यमंत्री जी ने, हमारी जैसे बात होती है तो मुख्यमंत्री जी ने एक इंस्ट्रक्शन और दी है कि हम रैलियों में विश्वास नहीं करते, हमारा रोड शो होगा और वो भगवंत मान जी के साथ होगा और उस दिन पूरा हजूम नालागढ़ का पूरा युवा उस दिन हम दिखाएंगे कि नालागढ़ का लोग क्या कह रहे हैं नालागढ़। और अगर हम मंशा पहले व्यक्त कर देते, आज मेरे पास चालीस से पैंतालीस प्रधान ऐसे हैं जो कुछ पूर्व प्रधान है, कुछ प्रधान है जो सिर्फ एक ही बात करते हैं कि भैया हम हंड्रेड परसेंट आम आदमी पार्टी के साथ है, लेकिन अगर आपने हमें थोड़ा सा भी आगे कर दिया ये लोग हमें प्रेशर करेंगे। कुछ लोग प्रेशर के डर से आज अंदर बैठे हैं, लेकिन सभी लोगों ने मन बना लिया है कि आ, अब हम उब चुके हैं, हमने आम आदमी पार्टी को लाना ही लाना है।
देखिए, बिल्कुल आपने सुना नालागढ़ विधानसभा से आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी धर्मपाल चौहान, जिनका कहना है कि आम आदमी पार्टी रैलियों में विश्वास नहीं रखती है और जब कोई भी रोड शो होगा तो उसमें आम आदमी पार्टी का जो दमखम है वो पता चल जाएगा। ऐसे में देखना होगा कि आने वाले समय में हिमाचल की जनता की कौन सी सरकार चुनती है। कैमरामैन मलिक के साथ गुलशन ग्रोवर, नालागढ़।